एयरक्राफ्ट टेक्नीशियंस ने मांग की थी अपने वेतन वृद्धि को लेकर और नियमितीकरण अस्थायीकरण की बात कही थी, मगर अब इसको उनके अधिकारी ने सिरे से खारिज कर दिया है और अलग-अलग टेक्नीशियंस को बुलाकर वह डांट फटकार और दबाव बनाने का प्रयास कर रहे हैं। मेरा नाम हुआ रविकांत और आप देख रहे हैं Jhakas Bharat. मैं अभी इन तमाम मुद्दों और बा, बा, बात करूंगा। इससे पहले बता देता हूं कि कल के खबरों तक ये खबर हमने चलाई थी कि एयर इंडिया के इंजीनियरिंग सर्विसेज के जो कर्मचारी हैं, एयरक्राफ्ट टेक्नीशियंस, वह अपनी मांगों को लेकर जो प्रमुख मांगे थी, जो उनको मांगे थी, वो हम बतला चुके हैं पिछले वीडियो में कि किस प्रकार से उन्होंने मांग की थी कि हमें वेतन वृद्धि की जो मिलनी चाहिए डीए, वह नहीं मिल रहा है। उसके बाद फिर उन्होंने अपनी मांग की थी कि हमारा अस्थायीकरण जो तीन साल से अधिक हो चुका है, जो संवैधानिक अधिकार भी उसमें कहता है कि हमें तीन साल से ज़्यादा जब कहीं पर वो नौकरी कर लेते हैं या कर्मचारी के रूप में रह लेते हैं तो फिर जो वाजिब हक है और जो वाजिब बातें हैं वह होनी चाहिए। मगर यहाँ पर जो उसके जीएम हैं, जो उसके सीईओ हैं, वहाँ पर वो लोग दबाव बना रहे हैं उन एयरक्राफ्ट टेक्नीशियनों के ऊपर। तो क्या अब अपनी मांगों और बातों को आप अपनी मांगों और बातों को अब नहीं मांग सकते हैं? इनका आखिर कहना क्या है? जब ये सत्रह सौ कर्मचारी हैं और जब हड़ताल के लिए जाने की बातें हुई तो उसको अलग-अलग रूप से डराया या धमकाया जा रहा है। मगर यह भी कहा जा रहा है कि आपको ये जो अभी मिल रहा है, जो अभी जहां पर आप अभी काम कर रहे हैं, वहां से भी हटाने की बातें हो सकती है। आखिर ऐसा क्यों? क्यों नहीं ये अधिकारी इन लोगों को हड़ताल पर जाने की अनुमति दे रहे हैं? उसके साथ ही जबकि ये लोग पहले ही अवगत करा चुके हैं अपनी बातों और मांगों के जरिए। सत्रह सौ टेक्नीशियंस हैं, क्योंकि उन, उन अधिकारियों को डर है, ईमेल से मैसेज भी भेजे हैं कि ऐसा नहीं करना है, मगर जो कर्मचारी हैं वह अपने मांग को लेकर अड़े हुए हैं। एक प्रकार से यह भी कह सकते हैं कि यह इन, इनका एक प्रकार से शोषण हो रहा है वहां, मगर जब इन्होंने आवाज उठाई तो उसे दबाने का भरसक प्रयास किया जा रहा है वहां के जीएम और अधिकारी के द्वारा। तो आखिर इन ये लोगों का कहना यह है कि ये आप लोग मांग मत उठाइए, जो हम आपको शोषण कर रहे हैं वह शोषण होने दीजिए। आखिर यह कब तक चलेगा और कैसे चलेगा? तो एयर इंडिया के इंजीनियरिंग सर्विसेज के एयरक्राफ्ट टेक्नीशियंस ने अब सत्रह तारीख को मूड बना लिया है आर या पार का कि हम अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे। जैसा कि कल के खबरों में भी हमने यही बताए थे, आगे की खबरों में भी हम सुनाते रहेंगे कि किस प्रकार से एयरक्राफ्ट टेक्नीशियंस के साथ अन्याय हो रहा है, मगर उनके अधिकारी सुनने के लिए तैयार नहीं हैं। तो हम तो लगातार इन इन लोगों पर खबरें अभी लाते रहेंगे, कल भी लाए थे, आगे भी लाएंगे। साथ ही मैसेजेस में क्या कुछ कहा जा रहा है आप स्क्रीन पर चलते हुए देख सकते हैं कि किस प्रकार से 17 जनवरी को एयरक्राफ्ट टेक्नीशियंस ने अपनी मांग के लिए हड़ताल पर जाने की बातें कही है। सैलरी में वेतन भत्ता यानी कि डीए जोड़ने के लिए तथा जो परमानेंट करने की ये तीन प्रमुख मांगे हैं, ये इन लोगों की मुख्य मांगे हैं। वहीं जीएम ने एक एक करके अलग अलग विमान टेक्नीशियन को बुलाकर उसे मेंटली टॉर्चर टॉर्चर कर रहे हैं, साथ ही उसे डरा रहे हैं, उसे धम धमकी दिया जा रहा है और अलग अलग नोटिस जारी कर रहे हैं। बात देश के नागरिक के अधिकार का है, मगर क्या संवैधानिक रूप से ये लोग अपने हड़ताल भी नहीं कर सकते? ऐसी कई बातें हैं जो तमाम रूप से एयरक्राफ्ट टेक्नीशियंस को डराया और धमकाया जा रहा है और साथ ही मैसेज देकर उन्हें नहीं करने की भी बातें कही गई है। अब बात उठती है कि आखिर जो जनरल मैनेजर हैं यानी कि महाप्रबंधक, उनके तरफ से भी ये बातें आई है। साथ ही ये आखिर कब तक इन लोगों की बातों को दबाया जा सकता है और रोका जा सकता है, इनकी मूल मांगें क्यों नहीं मांगी जा रही है, ऐसे कई सवाल हैं जिसको लेकर हम अगले भाग में भी आएंगे। अभी के लिए फिलहाल इतना ही कहेंगे, चाहे वह बिहार में वार्ड सदस्य के मुद्दे हों या फिर शिक्षक बहाली के मुद्दे हों, दरोगा बहाली के मुद्दे हों या फिर तमाम जो प्रकार के अलग अलग प्रकार के देश में अलग अलग मुद्दे हैं, हम पहुंचने का वहां पर प्रयास कर रहे हैं। अभी के लिए इतना ही कहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा, फेसबुक पेज पर भी जाइएगा, लाइक कीजिएगा, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी खबरें हैं, वहां पर भी जाकर देखिएगा। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।